यहाँ देखिए क्वेश्चन है, दिए गए आंकड़े का माध्य ज्ञात करें, ठीक है। ये क्वेश्चन देखिए 2016 में क्लास टेंथ के परीक्षा में पूछ चुका है, ठीक है। तो चलिए हम जानेंगे यहाँ पर क्या माध्य कैसे निकालते हैं, बिल्कुल आसान होता है, ध्यान से समझिएगा। क्वेश्चन में आपका है वर्ग अंतराल दिया है जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, चालीस से पचास, ठीक है। और बारंबारता पाँच दिया है, दस, पच्चीस, पाँच और ग्यारह, ये आपका क्वेश्चन है, ठीक है। अब यहाँ पर सबसे पहले क्या निकाला हमको, माध्य निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम माध्य को देखिए, अगर माध्य को हम क्या मान ले, एक्स मान ले, माध्य को क्या मान ले, मान लिए एक्स मान लिए, तो एक फार्मूला होगा माध्य बराबर एक्स बराबर, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मेरे भाई क्या लिए, सबसे पहले मान लिए, ठीक है। यहाँ पर लिखते हैं माना माध्य बराबर कितना, एक्स। तो एक्स के लिए फार्मूला यहाँ पर लिखेंगे sigma, sigma F X, sigma F X बटा सिग्मा एफ, सिग्मा एफ, ठीक है। अब इन तीनों का मतलब आपको केवल समझ लेना है और क्वेश्चन बिल्कुल आसानी से बन जाएगा। सबसे पहले देखिए सिग्मा का मतलब होता है कि एफ एक्स को जोड़ना है, एफ एक्स को क्या करना है, जोड़ना है, सिग्मा का मतलब यानी एफ एक्स को मतलब एफ एक्स को पूरा टोटल जोड़ के, ठीक है, वो जो यहाँ पर लिखेगा वो क्या होगा, सिग्मा एफ एक्स होगा, ठीक है। और इस सिग्मा का मतलब होता है जोड़ना, याद रखिए सिग्मा, सिग्मा का मतलब क्या होता है, जोड़ना, और एफ का मतलब बारंबारता, यानी बारंबारता को यहाँ पर जोड़ के लिख देना है। बात समझ में आया। अब सबसे पहले देखिए, यानी एफ यहाँ पर क्या है, एफ क्या है, बारंबारता है, बारंबारता जो आपके क्वेश्चन में एफ का मान दे दिया है। यहाँ पर देखिए बारंबारता दिया है पाँच, दस, पच्चीस, पाँच, ग्यारह, ठीक है। और यहाँ पर एक्स, एक्स तो बता दिया क्या है, ये माध्य है जो आपको निकालना है, ठीक है। और ये जो एक्स है, ये जो क्या है, एक्स है, ये क्या है, वर्ग चिन्ह है, क्या है, वर्ग चिन्ह, ठीक है। एक्स क्या है, वर्ग चिन्ह है, ठीक है। तो देखिए वर्ग चिन्ह निकालने के लिए हम क्या होता है, यहाँ पर देखिए वर्ग चिन्ह निकालने के लिए यहाँ पर लिखेंगे, वर्ग चिन्ह निकालने के लिए क्या होता है फार्मूला, वर्ग की, यहाँ पर देखिए वर्ग की, की ऊपरी सीमा, वर्ग की ऊपरी सीमा, वर्ग की ऊपरी सीमा प्लस, ठीक है। फिर यहाँ पर लिखेंगे वर्ग की निचली सीमा, मतलब वर्ग की निम्न सीमा, ठीक है। यहाँ पर लिखिए वर्ग की निम्न सीमा, निम्न सीमा, ठीक है। और बाटा में होता है दो, बाटा में कितना, दो। यानी यहाँ पर देखिए ये जो वर्ग दिया है, देखिए वर्ग अंतराल दिया है, तो ये है वर्ग की ऊपरी सीमा, ऊपरी सीमा यानी कि क्या है, जीरो है। और निचली सीमा, निचली सीमा इसका क्या है, दस है। ये मतलब जो इधर में रहेगा, मतलब जिधर में शुरू होगा वो क्या है, ऊपरी सीमा है, और जिधर में खत्म होगा क्या है, निचली सीमा है, ठीक है। यानी जीरो और दस को हम क्या करेंगे, जोड़ देना है, और जोड़ के किससे भाग करना है, दो से भाग करेंगे तो वर्ग चिन्ह एक्स निकलेगा। वो किसका होगा, इन दोनों को जोड़ेंगे और दो से भाग करेंगे तो किसके सामने लिखेंगे, इस पाँच के ठीक इसके नीचे लिखेंगे। फिर इस दोनों को जोड़ेंगे तो इस ठीक के इसके लिखे नीचे लिखेंगे, इसके नीचे, मतलब इसमें हमको एक टेबल बनाना होगा।
तब हम क्या मतलब इसका क्या लिख सकते हैं, वर्ग चिन्ह एक्स का मान लिख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर सबसे पहले हम क्या करते हैं, नीचे में एक टेबल इसके नीचे में बना लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए हम क्या किए, टेबल बना दिए, ठीक है। यहाँ पर एक टेबल बना दिए हैं, वो किसका है, वर्ग चिन्ह का। वर्ग चिन्ह क्यों नहीं मतलब निकाल मतलब निकालना जरूरी है, क्योंकि यहाँ पर सिग्मा एफ का मान तो पता है, लेकिन एक्स का मान यहाँ पर चाहिए फॉर्मूला मेरे भाई, ठीक है। माध्य निकालने के लिए फॉर्मूला याद रखिएगा, एक्स बराबर सिग्मा एफ एक्स बटा सिग्मा एफ, एफ क्या है बारंबारता, एक्स क्या है वर्ग चिन्ह, ठीक है। सबसे पहले यहाँ देखिए, अब वर्ग हमको एक्स का मान इसका निकालना है, तो क्या करेंगे, इन दोनों को जोड़ के किसे भाग करना है, दो से भाग करना है। तो दस और जीरो में, दस और जीरो को जोड़िए कितना होगा, दस होगा, और दस में दो से भाग करें तो कितना आएगा, यहाँ पर आएगा पाँच, ठीक है। फिर बीस और दस को जोड़िए, तो बीस और दस को जोड़िए तो तीस होगा, तीस में दो से भाग करें तो यहाँ पर आएगा पंद्रह, ठीक है। फिर तीस और बीस को जोड़ेंगे तो कितना आएगा पचास, पचास में दो से भाग करेंगे यहाँ पर होगा पच्चीस। फिर चालीस और तीस को जोड़ेंगे तो सत्तर, और सत्तर में दो से भाग करेंगे तो कितना आएगा पैंतीस। फिर पचास और चालीस को जोड़ना है और दो किससे भाग करना है, दो से भाग करना है, कितना आएगा, यहाँ पर आएगा पैंतालीस। यहाँ तक आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब बोला है कि देखिए सिग्मा का मतलब क्या होता है मेरे भाई, जोड़ना। सिग्मा का मतलब क्या होता है, आपको जोड़ना है, किसको किस, किसको जोड़ना है, एफ और एक्स को जोड़ना है, किसको, इसको एफ एक्स को। तो सबसे पहले हमको एफ एक्स का मान यहाँ पर निकालना होगा, होगा। किसका मान यहाँ से हम निकालेंगे, किसका मान, एफ एक्स का। मतलब एफ एक्स का मतलब एफ और एक्स में आपको मल्टीप्लाई करके यहाँ पर पहले लिखेंगे, ठीक है। यहाँ से चलिए हम यहाँ से एक टेबल तैयार कर दिए, इसमें किसका मान लिखेंगे, एफ और एक्स का। तो देखिए एफ है एक्स है और बीच में अंक नहीं है, मतलब किसी भी चीज़ का साइन नहीं है, तो क्या है, मल्टीप्लाई का साइन है, ठीक है। तो पाँच में पाँच से गुणा करते तो कितना आएगा, यहाँ पर आएगा पच्चीस, ठीक है। दस में पंद्रह से गुणा करेंगे तो कितना होगा, डेढ़ सौ, ठीक है। पच्चीस में पच्चीस से गुणा करेंगे तो कितना आएगा, छः सौ पच्चीस, ठीक है। पैंतीस में पाँच से गुणा करना है तो पाँच, देखिए पाँच दिया पचास पच्चीस, ठीक है। फिर पाँच दिया पंद्रह और सोलह, सोलह एक सत्तर, एक सौ पचहत्तर होगा। फिर पैंतालीस में जब ग्यारह से गुणा करेंगे तो कितना आएगा, चार सौ पंचानवे, चार सौ पंचानवे होगा यहाँ पर, ठीक है। ये क्या निकाल दिए हम, एफ एक्स निकाल दिए, और एफ का मान मेरे भाई यहाँ पर दिया है, दिया है क्वेश्चन में। अब देखिए हम हमको किसका मान चाहिए, सिग्मा एफ एक्स का, किसका, sigma F X. Sigma F X का मतलब क्या होता है, सिग्मा एफ एक्स का मतलब कि सबको देखिए जितना यहाँ पर एफ एक्स दिया है, जितना यहाँ पर एफ एक्स दिया है सबको क्या कीजिए, जोड़ दीजिए, सबको क्या कीजिए, जोड़ दीजिए। तो इस सबको जब जोड़ देंगे तो सिग्मा एफ एक्स का मान हो जाएगा। और सिग्मा एफ का मान चाहिए तो सिग्मा एफ यानी कि यहाँ पर एफ, ये जो एफ है बारंबारता एफ है, पाँच दस पच्चीस पाँच ग्यारह, तो इन जब सबको जोड़ देंगे तो सिग्मा एफ का मान हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पर निकाल लेते हैं सिग्मा एफ।
तो सिग्मा एफ में सबको जोड़ेंगे, उसके बाद यहाँ निकालेंगे सिग्मा एफ एक्स, ठीक है। तो इन सबको जोड़ के यहाँ पर लिख देते हैं और इन सबको जोड़ के यहाँ पर लिख देते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए जोड़ने पर sigma F X, sigma F X जोड़ने पर कितना आया छप्पन। जब पाँच दस पच्चीस पाँच और ग्यारह को जोड़ेंगे तो कितना आएगा छप्पन आएगा। तो ये सिग्मा एफ एक्स का मान हुआ। यहाँ पर पच्चीस डेढ़ सौ छः सौ पच्चीस एक सौ पचहत्तर चार सौ पंचानवे जोड़ेंगे तो सिग्मा एफ एक्स का मान होगा चौदह सौ सत्तर, ठीक है। और यहाँ पर माध्य निकालने के लिए फॉर्मूला क्या लिखे हैं मेरे भाई, एक्स बराबर सिग्मा एफ एक्स का मान ऊपर भरेंगे तो चौदह सौ सत्तर ऊपर भरेंगे, ठीक है, बटा सिग्मा एफ एफ का मान कितना है छप्पन, तो यहाँ पर छप्पन ऊपर भर, नीचे भरेंगे और इन दोनों में क्या करेंगे भाग कर देंगे। तो भाग जब करेंगे तो यहाँ पर कितना आएगा, भाग करेंगे तो यहाँ पर देखिए तीन पॉइंट सात पाँच आएगा, ठीक है। यानी यहाँ पर लिख देंगे माध्य बराबर कितना आया, यहाँ पर लिख दीजिए माध्य बराबर कितना हुआ तीन पॉइंट सात पाँच, ठीक है। यही हुआ आपका आंसर, ठीक है। तो धन्यवाद। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा लीजिए।